Hello and welcome dear students, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Study With Dular में। बच्चों, ये Class 6 का इंग्लिश बुक है। Class 6 में दो इंग्लिश बुक चलता है, एक हनी सकल और दूसरा A Pact With the Sun. तो ये बुक A Pact With the Sun है। ये चैप्टर 1 है, इस चैप्टर का नाम है A Tale Of Two Birds. इस बुक में सिर्फ स्टोरीज दिया हुआ है और हनी सकल में स्टोरी के साथ पोएम भी दिया हुआ है। यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग स्टोरी दिया हुआ है, तो आइए हम लोग इसको पढ़कर देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पे स्टोरी के बारे में कुछ दिया हुआ है। A mother bird and her two young ones lived in a forest. एक माँ चिड़िया और उसके दो छोटे बच्चे एक जंगल में रहते हैं। The mother was killed in a storm. और उसकी माँ एक तूफान में मारी जाती है। And the birds were separated from each other. और वो छोटे बच्चे जो रहते हैं वो एक दूसरे से अलग हो जाते हैं। Each found a different home. और दोनों को अलग-अलग जगह मिल जाता है रहने के लिए। और यहाँ पे स्टोरी जो है डिटेल में दिया हुआ है। There once lived a bird and her two newborn babies in a forest. एक बार एक माँ पक्षी और उसके दो नवजात शिशु एक जंगल में रहते थे। They had a nest in a tall shady tree and there the mother bird took care of her little ones day and night. एक लंबे और छायादार वृक्ष पर उनका घोंसला था और वहाँ माँ पक्षी अपने नन्हे बच्चों की देखभाल दिन रात करती थी। One day there was a big storm. एक दिन एक भयानक तूफान आया। There was thunder, lightning and rain. बादल कड़कने लगे, बिजली चमकने लगी और बरसात होने लगी। And the wind blew down many trees. और आंधी ने बहुत से पेड़ों को गिरा दिया। The tall tree in which the birds lived also came down. वह बड़ा ऊंचा पेड़ भी गिर गया जिस पर पक्षी रहते थे। A big heavy branch hit the nest and killed the bird. एक बड़ी भारी शाखा घोंसले से टकरा गई और उससे माँ पक्षी की मृत्यु हो गई। Fortunately for the baby birds, the strong wind blew them away to the other side of the forest. सौभाग्यवश तेज आंधी ने दोनों बच्चों को जंगल के दूसरी ओर फेंक दिया। One of them came down near a cave where a gang of robbers lived. उसमें से एक पक्षी एक गुफा के पास जा गिरा जहां लुटेरों का एक समूह रहता था।
The other landed outside a rishi's ashram a little distance away. दूसरा पक्षी कुछ दूरी पर एक ऋषि के आश्रम के पास जा गिरा। Days passed and the baby birds became big birds. समय बीतता गया और पक्षी के छोटे बच्चे बड़े हो गए, बड़े पक्षी बन गए। One day the king of the country came to the forest to hunt. एक दिन उस देश का राजा शिकार करने के लिए उस जंगल में आ गया। He saw a deer and rode after it. उसने एक हिरन को देखा और घोड़े पर सवार होकर उसका पीछा किया। It ran deep into the forest followed by the king. राजा द्वारा पीछा किए जाने पर वह हिरन घने जंगल में घुस गया। Soon the king lost his way and didn't know where he was. शीघ्र ही राजा अपने रास्ते से भटक गया और उसे पता ही नहीं चला कि वह कहाँ पर था। He rode on for a long time till he came to the other side of the forest. वह घोड़े पर सवार हुआ काफ़ी समय तक घूमता रहा और आखिरकार जंगल के दूसरी ओर पहुंच गया। Very tired by now, he got off his horse and sat down under a tree that stood near a cave. अब वह पूरी तरह थक चुका था। वह अपने घोड़े पर से उतरा और एक गुफा के पास खड़े एक पेड़ के नीचे बैठ गया। Suddenly he heard a voice cry out, Quick, hurry up, there's someone under the tree. अचानक उसे एक चीखने की आवाज़ सुनाई दी, जल्दी करो, जल्दी करो, पेड़ के नीचे कोई आदमी है। Come and take his jewels and his horse. आओ उसके गहने और उसका घोड़ा ले लो। Hurry or else he will slip away. जल्दी करो नहीं तो वह खिसक जाएगा। The king was amazed. राजा हैरान था। He looked up and saw a big brown bird on the tree under which he was sitting. उसने ऊपर की तरफ देखा और जिस पेड़ के नीचे वह बैठा था उसी पेड़ पर बैठे हुए एक बड़े भूरे पक्षी को देखा। He also heard faint noises issuing from the cave. उसे गुफा में से आता हुआ धीमा शोर भी सुनाई दिया। He quickly got on to his horse and rode away as fast as he could. वह जल्दी से अपने घोड़े पर सवार हुआ और तेजी से भाग निकला जितना संभव हो सकता था।
यह स्टोरी का दूसरा भाग है। The king was amazed to hear a similar voice again. राजा फिर उसी तरह का आवाज़ सुनकर हैरान हो जाता है। He came to know the birds true story. वह इन पक्षियों के सच्ची कहानी को जानना चाहता है। He met the rishi who explain the behaviour of each bird. वह एक ऋषि से मिलता है जो इन दोनों पक्षियों के बारे में विस्तार से बतलाता है उसे। तो यहाँ पे यही चीज़ डिटेल स्टोरी में दिया हुआ है। Soon he came to a clearing which looked like an ashram. जल्द ही राजा एक खुले स्थान पर पहुँच जाता है जो एक आश्रम की तरह दिखाई देता था। It was the rishi's ashram. वह किसी ऋषि का आश्रम था। The king tied his horse to a tree and sat down in its shade. राजा ने अपने घोड़े को एक पेड़ से बांध दिया और उसकी छाया में बैठ गया। Suddenly he heard a gentle voice announce. शीघ्र ही उसे एक हल्की सी आवाज़ सुनाई दी जो बोल रही थी, Welcome to the ashram sir, please go inside and rest, the rishi will be back soon. श्रीमान जी, आश्रम में आपका स्वागत है, कृपया अंदर आइए और विश्राम कीजिए, ऋषि कुछ देर में वापस आने वाले हैं। There some cold water in the pot, please make yourself comfortable. मटके में ठंडा पानी है, कृपया विश्राम कर लीजिए। The king looked up and saw a big brown bird in the tree. राजा ने ऊपर की तरफ देखा, पेड़ पर एक बड़ा भूरे रंग का पक्षी दिखाई दिया। He was amazed. वह हैरान रह गया। This one looks like the other bird outside the cave. यह पक्षी गुफा के बाहर वाले दूसरे पक्षी के जैसा ही दिख रहा है। He said to himself loudly. उसने अपने आप से ऊंची आवाज में कहा। You are right sir, answered the bird. He is my brother, but he has made friends with robbers. आप सही कह रहे हैं श्रीमान जी, पक्षी ने जवाब दिया। वह मेरा ही भाई है, लेकिन उसने लुटेरों से दोस्ती कर ली है। He now talks as they do, he doesn't talk to me anymore. वह अब वैसे ही बातें करता है जैसे कि वे लुटेरे करते हैं, वह मुझसे भी बातचीत नहीं करता। Just then the rishi entered the ashram. तभी ऋषि आश्रम में प्रवेश किया।
Welcome sir, he said to the king. आपका स्वागत है श्रीमान जी, उसने राजा से कहा। Please come inside and make yourself at home. कृपया अंदर आइए और विश्राम कीजिए, इसे अपना घर जैसा ही समझिए। You look tired, rest for a while, then you can share my food. आप थके हुए दिखाई देते हैं, थोड़ी देर आराम कर लीजिए, फिर आप मेरे साथ भोजन कर सकते हैं। The king told the rishi the story of the two birds and how each had behaved so differently though they looked so alike. राजा ने ऋषि को उन दो पक्षियों की कहानी सुनाई और बताया कि वे व्यवहार में किस प्रकार भिन्न थे जबकि वे एक जैसे दिखाई दे रहे थे। The forest is full of surprises, he said. उसने कहा, जंगल आश्चर्यों से भरा हुआ है। The holy man smiled and said. ऋषि मुस्कुराए और बोले, After all one is known by the company one keeps. आखिरकार आदमी संगति से जाना जाता है जिसमें वह रहता है। That bird has always heard the talk of robbers. उस पक्षी ने सदा लुटेरों की बातें सुनी है, इसलिए वह उनकी नकल करता है। He imitates them, उसकी नकल करता है। And talks about robbing people, और लोगों को लूटने की बातें करता है। This one has repeated what he has always heard. इस पक्षी ने वही बातें दोहराई जो उसने हमेशा सुनी है। He welcomes people to the ashram. यह व्यक्तियों को आश्रम में स्वागत करता है। Now come inside and rest. अब अंदर आइए और विश्राम कीजिए। I will tell you more about this place and this birds. मैं इस स्थान के बारे में और इन पक्षियों के बारे में आपको और ज़्यादा जानकारी दूंगा। तो यहाँ पे यह स्टोरी समाप्त हो गया है। यहाँ पे आप देख रहे हैं क्वेश्चंस दिया हुआ है। इस चैप्टर में इतना ही क्वेश्चन है, 5 क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 6 यहाँ पे एक ऑप्शनल क्वेश्चन है जिसमें यहाँ 3 ऑप्शन दिया हुआ है और इसका मतलब है which one of the following, निम्नलिखित में से कौन सा sums up the story best, कहानी का मूल भाव को स्पष्ट करता है। कौन सा ये लाइन जो है कहानी के मूल भाव को स्पष्ट कर रहा है। तो यहाँ पे ये 2 नंबर जो है वो इसका आंसर हो जाएगा। One is known by the company one keeps. व्यक्ति अपने संगति से जाना जाता है जिसमें वह रहता है। जैसा संगति में रहता है उसी तरह की लोगों की आदतें हो जाती हैं। इसीलिए कहा गया है संगति से गुण आत है और संगति से गुण जात है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के दिखाता हूँ।
ये है चैप्टर 1 का क्वेश्चन आंसर। ये बुक है A Pact With the Sun, उसका चैप्टर 1 है और ये इसका क्वेश्चन आंसर है। How did the two baby birds get separated? One day a big storm blew, the tree came down and killed the mother bird. The storm separated two baby birds from each other. Where did each of them find a home? One of them, a baby bird, came down near a cave. A gang of robbers lived there. The other bird landed outside the ashram of a rishi. What did the first bird say to the stranger? The first bird saw the stranger. He called the robbers to hurry up and rob the man of his jewels and his horse. What did the second bird say to him? The second bird welcomed the king to the ashram. He requested the stranger to drink water, take rest and make himself comfortable. Last question है, how did the rishi explain the different way in which the birds behaved? The rishi explained that the first bird repeated the words of the robbers. The second bird repeated what he had always heard at the ashram. Their different ways were the result of their company. यहाँ पे जो आंसर दिए हुए हैं इसका आंसर आपको ऑनलाइन गूगल में भी मिल जाएगा, लेकिन वहाँ पे आपको संभवतः ज़्यादा लॉन्ग हो जाता है, लंबा आंसर दिया हुआ रहता है, जिससे बच्चों को याद करने में प्रॉब्लम होता है। तो मैंने इसको शॉर्ट क्वेश्चन, मतलब ज़्यादा लंबा आंसर देने की कोशिश नहीं किया है, कम करके दिया हुआ है, जिससे कि आपको आसानी से याद भी हो जाए और ये आंसर भी सटीक है। तो यहाँ पे ये चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। इसी तरह का और वीडियो अदर सब्जेक्ट्स का हमारे चैनल में आते रहता है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और इसके नेक्स्ट चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।